मा तो मा होती है, हेलो मा, मैं राजु बोर रहा हूँ, कैसी हो मा, मैं मैं ठीक हूँ बेटे, ये बताओ तुम और बहु दोनों कैसे हूँ, हम दोनों ठीक है, मा आपकी बहुत याद आती है, अच्छा सुनो मा मैं अगले महीने इंडिया आ रहा हूँ तुम्हें लेने, क्या, हाँ माँ अब हम सब साथ ही रहेंगे नीतू कह रही थी माजी को अमेरिका ले आओ वहाँ अकेली बहुत परिशान हो रही होंगी हेलो सुन रही हो माँ हाँ हाँ बेटे बूरी आखों से खुशी की अश्रुधारा बह निकली बेटे और बहु का प्यार नस नस में दोडने लगा जीवन के सतर साल गुजार चुकी सावित्री ने जल्दी से अपने पल्लू से आंसु पोंचे और बेटे से बात करने लगी पूरे दो साल बाद बेटा घर आ रहा था बूरी सावित्री ने मोहले भर में दोड़ दोड़ कर ये खबर सबको सुना दी सभी खुश थे की चलो बुरापा चैन से बेटे और बहु के साथ गुजर जाएगा राजु अकेला आया था उसने कहा कि मां हमें जल्दी ही वापिस जाना है इसलिए जो भी रुपया पैसा किसी से लेना है वो लेकर रखलो और तब तक मैं किसी प्रोपर्टी डीलर से मकान की बात करता हूँ मकान मा ने पूछा हाँ मा अब ये मकान बेचना पड़ेगा वरना कौन इसकी देखभाल करेगा हम सब तो अब अमेरिका में ही रहेंगे बूरी आखोने मकान के कोने कोने को ऐसे निहारा जैसे किसी अबोध बच्चे को सहला रही हूँ आनन फानन और ओने पौने दाम में राजु ने मकान बेच दिया सावित्री देवी ने वो जरूरी सामान समेटा जिससे उनको बहुत ज्यादा लगाव था राजु टेक्सी मंगवा चुका था एइपोर्ट पहुँचकर राजु ने कहा मा तुम यहां बैठों में अंदर जाकर सामान की जाच और बोर्डिंग और विजा का काम निप्टा लेता हूँ ठीक है बेटे सावित्री देवी वही पास की बैंच पर बैठ गई काफी समय बीच चुका था बाहर बैठी सावित्री देवी बार-बार उस दरवाजे की तरफ देख रही थी जिसमें राजु गया था लेकिन अभी तक बाहर नहीं आया शायद अंदर बहुत भीड होगी सोचकर बूड़ी आँखे फिर से तक-टकी लगाए देखने लगती अंधिरा हो चुका था एयपोर्ट के बाहर गहमा गहमी कम हो चुकी थी मा जी किस से मिलना है एक कर्मचारी ने वृद्धा से पूछा मेरा बेटा अंदर गया था टिकेट लेने वो मुझे अमेरिका लेकर जा रहा है सावित्री देवी ने घबरा कर कहा लेकिन अंदर तो कोई पैसेंजर नहीं है अमेरिका जाने वाली फ्लाइट तो दुपहर में ही चली गई क्या नाम था आपके बेटे का कर्मचारी ने सवाल किया रराजू सावित्री के चेहरे पे चिंता की लकीरे उभर आई पिस घर पहुंची जो अब बिक चुका था रात में घर के बाहर चबूत्रे पर ही सो गई सुबह हुई तो दयालू मकान मालिक ने एक कमरा रहने को दे दिया पती की पैंशन से घर का किराया और खाने का काम चलने लगा समय गुज्रने लगा एक दिन मकान मालिक ने व्रिधा से पूछा मा जी क्यों नहीं आप अपने किसी रिष्टेदार के यहां चली जाया बापकी उम्र भी बहुत हो गई अकेली कब तक रह पाएंगी हाँ चली तो जाऊं लेकिन कल को मेरा बेटा आया तो यहां फिर कौन उसका ख्याल रखेगा आख से आसू आने लग गए दोस्तों